Hello friends, welcome to perfect institute for civil engineers. Friends, आज का हमारा वीडियो का अगें टॉपिंग है, valuation के ऊपर. Friends, जैसे का हम पहले भी पता चुके, perfect institute for civil engineers, short term courses provide करता है for non-technical or technical students को with 100% job assistance के साथ मैं. Friends, आप हमारे यहां से land survey, quantity surveying, QAQC, fire safety, structural designing और बहुत सारे civil software जो हैं, वो आप हमारे यहां से pursue कर सकते हैं, बह अपने topic के ऊपर जिसमें की valuations, यहां पहले भी और यह तीन वीडियो निकाल चुके हैं, और हम एक बड़े और रिपीट करते हैं, valuation किसको कहते हैं. Friends, valuation is the technique of determining or estimating the fair price of a land, a building और a factory. तो इसको friends, valuation कहा जाता है, मतलब किसी भी building की, land की और factory की fair price, मतलब current price को जानने को valuation कहते है Friends, अब हम आगे चलते हैं, आपने topic के ऊपर जिसमें की हम discuss करेंगे method of valuations, method of valuation क्या होता है, method of valuation एक होता है, rental method of valuation, rental method of valuation वहां पर applicable होता है, यहां पर हमारे पास rental value available होते हैं, मतलब हमारी building पे जो भी हमारी shops हैं, अगर उनकी हमें rent पता है, तो उस हिसाब से हम उसकी rental value, उसकी जो है, valuation, current sectors, property की valuation, valuations में हम net income मैंसे minus कर देगे, और जो भी हमारे expenses है, वो minus कर दे के बाद हमारे को net income मिलती है, that is called net income जो है, net income जो मिलती है, उसको हम लोग valuation में consider करते हैं, उसके बाद friends, बार ही आती है, direct comparison with a capital value, means यह वहां पर applicable होता है, friends, जहां पर हमारे पास rental value है, friends, मतलब अगर हमारी property है, और हमें ना उसकी construction cost पता है, ना rental value पता है, तो उस case में हम क्या खरेंगा, उस locality में कोई अगधर structure बना होगा, कोई other building है, जिसकी valuation हमें पता है, तो उससे हम comparison करते हैं, that is called direct comparison with a capital value, उसके बाद friends, third आता है, valuation based on profit, अब valuation based on profit, मतलब मान लिए कैसे पता करेंगे, friends, उसकी locality में, वो किस locality में है, वो आपर पर देंगी, उसकी income लिया है, वैसे ही हम लोग different different structure की हम लोग generally use करते हैं, इसमें होटल, cinema, trader, shops, इन चीजों की हम लोग देखते हैं कि क्या daily income है, उस हिसाब से हम उस property की valuation करते हैं, उसके बाद friends आता है, valuation based on cost, valuation based on cost means, उस building की क्या cost थी, construction cost क्या थी, उसके उपर ये totally depend करता है, friends, उसके बाद आता है, development method of valuation, development method of valuation means, अगर मान लिजे, आपने देखा हो, आपके locality में, आपके आस पास में कुछ building ऐसी होती है, कि जिनके owner, पूरी building खड़ी नहीं कर पाते हैं, वो उस property को बेचना चाहते ह बड़ खरिदा जो उसको खरिदेगा, अब बूरी तुरह से तयार नहीं है, तो वो किस पर खरिदेगा, तो फ्रेंट उसके जो value लगा जाती है, based on development method के उपर लगा जाती है, मतला किस location पर है, उसके आगे पीचे पार्क बगरा, अवलिबल अगर रही देशन है, तो पार् methods, बनाने का क्या method था, यूज क्या, डवलप्ट जो डवलप कर रहा था, वो क्या method रहाँ उसके पीचे उसको रहा था, रोट फ्लाइट फेशिक था, नहीं था, वो सारी चीज़ उसमें एसमें consider लिया रहते है, that is called development method of valuation, उसके बाद फ्रेंड लाज आज काता है हमारा depreciation method करना चाहते हैं तो उसके इसमें चार में जो कंपनेंट से बिल्लिंग के स्क्रक्चिर से उनको कंसेडर करते हैं इनकी जो आज की डेट में प्रेजेट में जो इनकी वैलिए उसको ज्यान में रखते हुए हम लोग करते हैं और इसका जो फॉर्मूला होता है यह होता है दी इकल टू पी ड्रेक्ट में 100-RD अपन 100 ड्रेक्ट टोस एं तो अब यह क्या है फ्रेंस पी इसमें धीक्या है डेक्रिशेशन कॉस्ट एकोल टू पी मिल्स प्रेजेंट वैल्यू आट मिल्स रेट एंडी मिल्स डेप प्रेशेशन मेफड ऑफ डेलिए यूज करते हैं फ्रेंट्स होप यह वीडियो के आपको अच्छा लगा होगा प्लीज अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करेंगे अगर आप और आपको कोई फ्रेंड या रिलेटिव करना चाहता है तो दसवी भारवी या आई के डिप्लॉमा या बिल्लेट है प्लीज आप हमसे कॉंटक्ट कर सकते हैं वी विल प्रवाइड देम अगुड नॉलेज अबाउट अब अगुड कर सकते हैं हमारे जो भी कॉर्स अफ्रेंड्स यह मार्केट बेस हैं मार्केट प अबई लगी यह में आप यह लो थाइड आउटाव कर सब्सुर्षट ।